Happy new year friends, welcome back to my kitchen. आज मैं आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी सा Dessert लेकर आई हूँ और इसे रसमलाई कहते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और न्यू ईयर है तो इसे बनाना तो बनता है। बहुत ही जल्दी बहुत ही कम चीज़ों से बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले रखी है और उसमें हल्का सा पानी डाल के पूरे कढ़ाई में फैला दिया है। अब इसमें सिर्फ मैं डेढ़ ग्लास दूध डालूँगी, मीन्स हाफ लीटर दूध, और ये फुल क्रीम दूध है। इसमें ना मैंने घर की मलाई भी एक चम्मच डाली है। अब देखिए ये मैंने डेढ़ ग्लास दूध इसके अंदर डाल दिया। अब इसमें अच्छा सा बॉयल आने का वेट करेंगे। तो ये देखिए बॉयल आ चुका है। इसे बार इसे एक बार में हम जो है चलाते हुए पका लेंगे और इसे साइड साइड में इसमें जो लग रहा है ना मलाई, इसे हम निकालते हुए इसके अंदर डालते जाएँगे ताकि हमारी जो रबड़ी है वो काफ़ी अच्छी बने। अब यहाँ पर ये देखिए दूध हल्का सा गाढ़ा हो चुका है तो हम एक बड़ा स्पैचुला एक बाउल में ले लेंगे। हमें गुनगुने दूध की ज़रूरत है। यहाँ पर ये देखिए मैंने एक चम्मच इसमें अरारोट का पाउडर डाला है। अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। ये बहुत फटाफट वाला है काम, इसलिए मैंने इसके अंदर ऐड किया। तो इससे क्या होगा ना, दूध हमारा बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। या फिर आप ब्रेड भी डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें कुछ नहीं डाल सकते हैं, सिर्फ दूध से ही इसे बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने इलायची पाउडर डाल दिया है। और ये देखिए ये फ्रूट कलर है, आप केसर डाल सकते हैं, फ्रूट कलर डाल सकते हैं और हल्दी भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैंने हल्दी डाला है, ना ही मैंने फूड कलर डाला है और ना ही और कुछ। हल्दी से काफ़ी अच्छा इसमें कलर भी आ जाएगा और क्योंकि सर्दियां हैं तो वो काफ़ी बेनिफिशियल भी है, तो इसलिए मैंने हल्दी डाल दी है। और ये देखिए दूध हमारा कितनी जल्दी ठीक हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे शुगर। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ three table spoon sugar add किया है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप एक से दो स्पून और इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट अभी ही ऐड कर सकते हैं या फिर बाद में। तो ये बिल्कुल रेडी है, इसे साइड में रखते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने दूध ले लिया है और ये भी हाफ लीटर ही लिया है। इसे भी हमने बॉयल कर लिया है। अब जैसे ही बॉयल हो जाता है ना, क्योंकि दूध जो है हमें गर्म ही चाहिए ठंडी में, तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा स्पून नींबू का रस और एक बड़ा स्पून पानी ऐड करके इन दोनों को मिक्स कर लिया है। अब इसे हम दूध में डालते जाएंगे और दूध को ठंडा नहीं करना है, बस जस्ट बॉयल आए और गैस की फ्लेम ऑफ करके एक बार इसे स्टर करके इसमें डाल देना है। तो मैं दो बार में डालूंगी, आधा मैंने पहले डाला है और आधा आप इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो आप देखेंगे कि दूध ना बहुत ही अच्छा सा फट जाएगा, तो हमारा छेना बहुत बढ़िया निकल कर आएगा। तो अब देख लेते हैं, ये देखिए देखते देखते ही कितनी जल्दी दूध हमारा तैयार हो जाएगा छेना। तो ये देखिए तैयार हो गया है। अब हम इसे जल्दी से छान लेते हैं और इसे एक पानी से वॉश कर लेंगे, क्योंकि हमने इसमें नींबू डाला है ना तो उसकी खटास हो सकता है रह जाए, तो इसलिए हमें इसे जल्दी से ही धुल लेना है। तो पहले इसका पानी हम निकाल देते हैं और इसे मैंने एक पानी से धुल लिया है। अब ये देखिए छेना हमारा कितना बढ़िया तैयार हो गया है। अब इसे हाथों से हम मल लेते हैं। इसका ज़्यादा मॉइस्चर आपको नहीं क्योंकि इसे ज़्यादा आप ड्राई कर देंगे ना तो हमारा छेना परफेक्ट नहीं बनेगा। अब ये देखिए, इस तरीके से आप इसे हल्का सा तीन से चार मिनट करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा। ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब इसमें से हम छोटे छोटे बॉल्स तोड़ लेंगे तो जितना बड़ा छोटा आपको बनाना हो उस तरीके से आप तोड़ सकते हैं। यहाँ पर हाफ़ लीटर दूध से फाइव टिक्कियाँ बनी हैं, आप देख सकते होंगे। और इसे हम इस तरीके से हाथों में रोल करते हुए हल्का सा प्रेस करेंगे उसी समय पे, क्योंकि अगर आप इसे रख देंगे, बाद में प्रेस करेंगे तो ये हार्ड होके फट जाएँगे। अब यहाँ पर मैंने शुगर ले रखा है इस कप से हाफ़ कप, और इसी कप से अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे पानी। तो मैं यहाँ पर इस कप से तीन कप पानी डालूँगी, मीन्स थ्री कप पानी डालूँगी, और फिर हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें सिर्फ़ तीन कप पानी डाला है और हाफ़ कप हमारा इसमें शुगर है। तो अब मैंने गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब इसमें दो इलायचियों को मैंने इस तरीके से कूट के डाल दिया है और अब हम चीनी को मेल्ट हो जाने देंगे इसके अंदर और एक अच्छा सा बॉयल आ जाने देंगे। जब इसमें दो तीन बॉयल आ जाए तब इसके अंदर हम एक एक करके टिक्कियाँ डालते जाएँगे और टिक्कियों को आप एक साथ नहीं डालिएगा, एक डालने के बाद कुछ सेकंड्स के लिए रुकिएगा और फिर दूसरी डालिएगा। तो ये देखिए ये ऊपर आ चुकी है और अब हम फटाफट दूसरी भी डाल देंगे और इसी प्रोसेस से हमको एक के बाद एक टिक्की डालते जाना है इसके अंदर, क्योंकि अगर आप एक बार में सारी टिक्कियाँ डाल देंगे ना तो पानी का टेम्परेचर डाउन हो जाएगा। जो हमने अभी चाशनी तैयार की है ना, इसका टेम्परेचर डाउन हो जाएगा, जो कि बिल्कुल नहीं चाहिए। और यहाँ पर ये पाँच टिक्कियाँ बनी है हाफ़ लीटर दूध में, आप देख सकते होंगे। अब इसे हम ना तीन से चार मिनट हाई फ्लेम पे पहले खोल के पकाएँगे और फिर उसके बाद में इसे हम कवर कर देंगे मीडियम फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए। और कवर करके दो तीन बार इसे हम चेक करेंगे, फिर इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे दस से बारह मिनट के लिए पका लेंगे। तो जैसे जैसे ये पकता जाएगा ना, आप देखेंगे इसका कलर भी चेंज होता जाएगा हल्का सा, और ना ये फूलती जाएँगी, अपनी साइज़ से जस्ट डबल हो जाएँगी। तो आप देख सकते होंगे, अब इसे हम हल्का सा पलट देते हैं। बीच बीच में आप इसे चलाते रहिएगा। तो ये देखिए अच्छी तरह तरीके से ये पक चुका है। ये देखिए मैं आपको प्रेस करके दिखाती हूँ और ये फिर से अपना साइज़ ले लेगा। तो ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम क्या करेंगे, इसे हम एक बार हाई फ्लेम पे कुक करेंगे और फिर इसे हमने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है और अब इसकी करते हैं हम फटाफट से प्लेटिंग। आप चाहें तो ठंडा करके कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमारी रबड़ी ठंडी हो चुकी है तो अब मैं इसे गर्मा गर्म ही इसमें सर्व कर रही हूँ। और हाँ, आपको इसे सेट करने के लिए रखना पड़ेगा कम से कम एक से डेढ़ घंटे के लिए ठंडी में, और गर्मी में तो थोड़ा ज़्यादा समय भी ले सकता है। और बहुत ही अच्छा सा ये बन के तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं रबड़ी भी बहुत ही परफेक्ट बनी हुई है और हमारी ये जो टिक्कियाँ हैं ना, ये भी बहुत अच्छी बनी हुई है। तो यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट से इसे डेकोरेट कर दिया है। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप लोग इस नए साल पे इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, बहुत ही पसंद आएगी आप सभी लोगों को। सिर्फ़ एक लीटर दूध में हमने ये बना के तैयार किया है। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्पॉन्जी बना हुआ है। उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं किसी ऐसी रेसिपी के साथ, तब तक।